हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा मध्य प्रदेश बोर्ड का क्लास टेंथ के प्रैक्टिस पेपर या सैंपल पेपर जो बोर्ड ने प्रोवाइड कराए हैं मार्च 2024 के एग्जाम्स के लिए, यानी जो फाइनल एग्जाम होंगे आपके इस सेशन के 23-24 के। तो इसमें आपको जो संस्कृत का पेपर है वो कुछ इस तरीके से मिलने वाला है जो मैं इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। शुरू करते हैं वीडियो को। मैं हूँ अजय और आप देख रहे हैं CCL Chapter. लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं, अगर आपको पेपर एनालिसिस की वीडियो देखनी है बाकी सब्जेक्ट की भी क्लास टेंथ की, तो आपको जो है डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। वहां पर मैंने सभी जो एग्जाम्स है, पेपर्स है सभी सब्जेक्टों के वहां पे कवर कर रखे हैं, जिससे आपको पता लग जाएगा कि आपका जो पेपर है वो किस तरीके से रहने वाला है। और उसके अलावा अगर आपको जो है important question, old question paper या फिर जो है मॉडल पेपर, जो मैं अभी बता रहा हूँ मॉडल पेपर, तो अगर ये सारी मॉडल पेपर आपको इस वेबसाइट पर यहाँ पर मिलेगा। गूगल पर जाकर ये नाम सर्च करना है बस आपको, C C L chapter dot com. C C L chapter लिखोगे तो भी ऊपर ही वेबसाइट आ जाएगी पहले नंबर पे, उसको खोल लेना है। उसमें आपको जो है मॉडल पेपर में मॉडल पेपर मिलेंगे देखने को नए वाले, ओल्ड क्वेश्चन पेपर में पुराने पेपर्स डाउनलोड करने के लिए मिल जाएंगे, सिलेबस में आपको सिलेबस मिल जाएगा। और अगर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वगैरह देखने हैं तो वो बुक सॉल्यूशन, हिंदी मीडियम है तो हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम है तो इंग्लिश मीडियम में अपनी बुक्स चूज कर लेना और उसके अंदर आपको चैप्टर वाइज सॉल्यूशंस देखने को मिल जाएंगे। कोई भी रिजल्ट या न्यूज़ वगैरह अपडेट आती है तो वो यहाँ से मिल जाएंगी। बुक्स भी डाउनलोड कर सकते हो इसी वेबसाइट से अगर ई बुक आपको चाहिए आपके बोर्ड एग्जाम्स के लिए, तो यहाँ से आपको सारी चीज़ें मिलेंगी। इस वेबसाइट पर विजिट जरूर कर लेना। अब देखते हैं संस्कृत का जो पेपर है वो आपका कैसा रहने वाला है, किस तरीके से पेपर रहने वाला है। आपको पता ही होगा यार, संस्कृत थोड़ी सी डिफ़िकल्ट लैंग्वेज होती है, यानी कि थोड़ा मुश्किल होता है बाकी सब्जेक्टों के कंपैरेटिवली समझना और अटेम्प्ट करना। तो इसीलिए इस वाले पेपर में आपको बाकी जितने पेपर्स हैं नॉर्मल वाले उनसे ज़्यादा एक्स्ट्रा क्वेश्चन और अल्टरनेट क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। अब जो आपका पेपर होगा उसमें टोटल क्वेश्चन होंगे 23, 7 पेजेस में आएगा, 3 घंटे का टाइम दिया जाएगा और 75 नंबर का आपका पेपर रहेगा, जिसमें आपको जो है प्रश्नों के उत्तर देने हैं। ज़्यादातर आपको वन वर्ड टाइप से ही मिलेंगे। तो देखो इसमें पहला क्वेश्चन आएगा क्वेश्चन 1, जो कि 6 नंबर का होगा। इसमें आपको उचितम विकल्पम चित्वा लिखत, यानी कि उचित विकल्प चुन कर लिखना है। तो इसमें आपको वो करना है, मतलब एमसीक्यू है ये बेसिकली। अब आपको जो है उत्तर लिखते टाइम पे टाइम पास नहीं करना एग्जाम में बिल्कुल भी। बहुत सारे स्टूडेंट का मेरे को पता है वो ये करते हैं, पहले क्वेश्चन का क्या अटेम्प्ट करना है तो पूरा क्वेश्चन लिखेंगे, फिर सारे ऑप्शन लिखेंगे, फिर उसका उत्तरम लिखेंगे, है ना। तो ऐसे नहीं लिखना, आपको सीधा लिखना है पेपर में। 0 1 क्वेश्चन है, प्रश्न नंबर 1 है, क्या है और क्या का उत्तर जो भी है, यानी कि पहला तो पहला, रामस्य इस्मिन पदे विभक्ति अस्ति, इसमें कौन सी विभक्ति है, इसमें मान लो षष्ठी विभक्ति है तो 2 और फिर षष्ठी लिख दो, षष्ठी, इस तरीके से आपको लिखना है यहाँ पे। ऐसा नहीं है पूरे का पूरा टेप रहे हो, ये चीज़ आपको नहीं करनी है। जो भी आंसर है वो अपने क्रॉस चेक कर लेना, प्रैक्टिस कर लेना इनकी। इस पेपर को डाउनलोड करके एक बार अटैम्प्ट करके जरूर देखना कि आपके कितने स्कोर होते हैं, कैसा अटैम्प्ट होता है आपसे।
छह क्वेश्चन मिलेंगे। उसके बाद में दूसरा क्वेश्चन जिसमें आपको रिक्त स्थानम पूर्ति कुरुत, रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है, जो कि आपको ब्रैकेट में दिए हैं, इनमें से ही उठा के कोई सा भरना रहेगा। को अस्पी सठ प्रश्न, यहाँ पर आपको आठ क्वेश्चन दिए जाएंगे, टोटल आठ क्वेश्चन होंगे, जिनमें से आपको कोई से छह क्वेश्चन करने हैं। सारे के सारे बिल्कुल अटेम्प्ट मत करना, कहीं आप सारे अटेम्प्ट करके आ जाओ तो टीचर जो है शुरू के छह को कंसिडर करेगा और बाद के दो को काट देगा। तो जो भी छह आप अटेम्प्ट करो वो आपने बेस्ट करना पहले, उसके बाद में आपकी मर्जी है, ठीक है। मतलब कंफर्म रहना चाहिए आपको कि हाँ मेरे मैंने जो भरा है वो सही है, तो वही छः करना, जिसमें डाउट लग रहा है उसको इग्नोर करना थोड़े टाइम के लिए। छः क्वेश्चन करने हैं इस तरीके से आपको। उसके बाद में शुद्ध वाक्य नाम समक्षम आम, अशुद्ध वाक्य नाम समक्षम न इति लिखत को अपि सठ, तो इसमें भी आपको छह वाक्य छह जो है क्वेश्चन करने हैं, आठ क्वेश्चन मिलेंगे। इसमें आपको शुद्ध वाक्य और अशुद्ध वाक्य छांटने हैं। अगर वाक्य सही है तो आम लिखना है और अशुद्ध है तो ना लिखना है। तो आपको बस ये करना है, जैसे तीसरे क्वेश्चन का क्या है, मान लो पहले का न आना है तो न लिख दो, आम आना है तो आम लिख दो, इस तरीके से करना है। पूरा क्वेश्चन लिखने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। अगला क्वेश्चन है छह नंबर में आएगा फोर्थ क्वेश्चन, जिसमें आपको युगम मेलनम कुरुत, यानी कि सही मिलान आपको यहाँ पे करने हैं, जो भी मिलान बनेंगे वो आपको यहाँ से करने हैं। उसके बाद में जो है छह नंबर का पांचवा क्वेश्चन आएगा, जिसमें आपको एक पदेन उत्तरम लिखित, एक पद में उत्तर लिखना है। इसमें भी आपको आठ क्वेश्चन मिलेंगे, कोई से छह आपको अटेम्प्ट करने हैं, को अपी सट छह करने कोई से। उसके बाद में छठे क्वेश्चन से आपको आपके जो है थोड़े बड़े यानी टू मार्क्स के क्वेश्चन स्टार्ट हो जाएंगे और जितने भी क्वेश्चन होंगे सब में आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अल्टरनेट क्वेश्चन, सारे बड़े क्वेश्चन, जितने भी बड़े क्वेश्चन है पांच नंबर के बाद में छः सात आठ नौ दस जितने भी एंड तक, सब में आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चन मिलेगा हर क्वेश्चन के साथ में। तो दो नंबर का है अथवा में मिलेगा, सातवां क्वेश्चन, आठवां, नौवां, सभी क्वेश्चन में आपको ऐसा ही पैटर्न देखने को मिलेगा। उसके बाद में यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो है आपको क्या करना है, यहाँ पे दो नंबर का क्वेश्चन है, केचित द्वे, कोई से दो ही इनमें से आपको अटेम्प्ट करने हैं। पदमाधृत्य प्रश्न निर्माण कुरुत, इस पद से जो है प्रश्न बनाना है आपको, जो है सिंपल सेंटेंस दे रखा है, इसका जो है प्रश्न निर्माण करना है और प्रश्न निर्माण के लिए जो भी शब्द आप इस्तेमाल करना चाहो वो कर सकते हो। अंडरलाइन कर रखा है, इसी की जगह पे आपको उस शब्द का इस्तेमाल करना है, कहीं कोई सा भी कोई वर्ड बदल दो, सिर्फ वो वर्ड बदल के क्वेश्चन निर्माण करना है। वैसे ही जो है यहाँ पे वाक्यानि क्या कम प्रति कथ्यति, तो इसमें क्या कहा गया वो आपको यहाँ पे बताना है। दो नंबर में चार क्वेश्चन है, इनमें से कोई से दो अटेम्प्ट करने हैं। उसके बाद में दो नंबर में एक वन इंटू टू दो करने हैं, दो मार्क्स का रहेगा ये। प्रश्न पत्रे समागतान श्लोकम विहाय सौ पाठ्य पुस्तकात एकम श्लोकम लिखित, इसमें आपको क्या करना है, तेरहवें क्वेश्चन में जो पेपर है, पेपर में जो श्लोक आए हुए हैं उनको छोड़कर अपने पास से कोई भी एक श्लोक लिखना है जो कि आपकी किताब में से आपने पढ़ा हुआ हो, इस वाली में से जो आप पढ़ रहे हो, ठीक है। तो एक काम जरूर करना, बुक में से कोई भी एक पहरा, एटलीस्ट अगर रिस्क नहीं लेना चाहते दो पहरे आप रट के चले जाना, जो कि आपके लिए बेस्ट रहने वाले, आराम से आप इजीली अटेम्प्ट उनको कर पाओगे। ये वाले क्वेश्चन में दो नंबर आपके नहीं कटेंगे। कोई सा एक श्लोक जो छोटा हो, आसान हो याद करने के लिए, वो रट के जाना और स्पेलिंग मिस्टेक मत करना वहां पे जाके। फिर उसके बाद में जो है फोर्टीन क्वेश्चन आएगा दो नंबर का, जिसमें आपको दो क्वेश्चन करने हैं। वाक्यान अशुद्ध कार्य संशोधन करो, इसमें कुछ अशुद्धि है उसको सही करना, आपको फिक्स करना है। अगला जो आएगा इसमें से कोई से चार करने हैं, आधे नंबर का एक क्वेश्चन रहेगा यहाँ पे, और यहाँ पे हमको छह क्वेश्चन दिए गए हैं, छह में से कोई से चार करने, दो एक्स्ट्रा क्वेश्चन है। समुचित पदेन रिक्त स्थानानि पूर्यत, यहाँ पे आपको जो है इसमें खाली स्थान भरना है, जो भी आपको सूटेबल लगे वो भर देना है। उसके बाद में सिक्सटीन्थ क्वेश्चन है, इसमें भी आपको चार करने हैं। इसमें आपको जो है अधोलिखितानि वाक्यानि कथा कर्मानुसारेण योज्यत, इसमें आपको जो है क्या करना है, ये जो वाक्य लिखे हुए हैं इसको कहानी के अनुसार अरेंज करना है इन वाक्यों को, और आधे नंबर में कोई से चार वाक्य अरेंज कर देने हैं बस आपको, आधे नंबर का एक वाक्य रहेगा अगर सही नंबर पे आपने अरेंज किया है उसको तो। उसके बाद में आएगा वाक्य वाच्य परिवर्तनम कुरुत, यहाँ पे वाच्य परिवर्तन करना है, दो करने हैं, चार दिए जाएंगे, दो नंबर में ये रहेगा आपका। उसके बाद में अट्ठारहवें क्वेश्चन से तीस तीन नंबर के थोड़े लॉन्ग क्वेश्चन स्टार्ट हो जाएंगे। इसमें आपको क्या दिया जाएगा, इसमें अधोलिखितम गद्यांशम पठित्वा प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषायां लिखित, आपको ये जो है आपकी किताब में से पहरा दिया गया है, इस पहरे को पढ़ना है। इसके बिहाफ पे तीन क्वेश्चन दिए गए हैं, हर क्वेश्चन एक नंबर का है। इसके बिहाफ पे ये पहरा पढ़ो, इस प्रश्न का जो है आपको उत्तर देना है, वो भी संस्कृत में, हिंदी में मत देना, संस्कृत में। जैसे कृषक काभ्याम क्षेत्र कर्षणम कुर्वा कुर्वासंती, तो यहाँ पे इसी में मिल जाएगा। देखो आपको जो है कंफ्यूजन नहीं होना इन पहरों को सोल्व करने में, जो सेंटेंस यहाँ पे देखोगे मिलता जुलता सेंटेंस आपको मिलेगा। तो आपको यहाँ पे क्या है, कृषक बलिवर्धनाम काभ्याम है ना, तो यहाँ पे आएगा आंसर में बलिवर्धनाम, लेकिन आपको पूरा लिखना है कंप्लीट, ठीक है। तो आपको क्या लिखना है यहाँ पे पहले के आंसर में, कृषकम बलिवर्धमयाम क्षेत्र कर्षणम कुर्वंत साथी, यहाँ तक ये वाला जो है यहाँ तक पूरा लिखना है पहले में। इस तरीके से आपको यहीं पे मिल जाएगा। तयो बलि दियो, ये देखो यहाँ पे है, एक कृत से आस्ति, एक शरीर दुर्बल जवेनन गर्मन आस्ति, यहाँ तक का लिख देना है। तो ये सारा ऐसे कैसे ही टेपना है, कोई दिमाग नहीं लगाना, टेपने में गलती मत करना, ठीक है, कहीं तुम टेपने में ही गलती कर दो गड़बड़ हो जाएगी। अगला जो है क्वेश्चन देखते हैं, इसमें भी आपको अल्टरनेट मिलेगा, अगर जो पहले वाला डिफिकल्ट लग रहा है तो दूसरे वाला कर सकते हो। उसके बाद में अधोलिखितम पद्यांशम पठित्वा प्रश्नानि उत्तराणि संस्कृत भाषा में लिखित, इसमें आपको जो है ये जो है श्लोक पढ़ना है, पद्यांश पढ़ना है और इसके बिहाफ पे इन तीन प्रश्नों के आपको उत्तर देने हैं। इनमें से ये वाला पढ़ लो या ये वाला, जो आसान लगे, ये आपकी बुक में से आएंगे तो आपको पढ़ा भी होगा आपने पहले से, तो आपको पता होगा कि इसकी व्याख्या क्या है, तो आप आराम से इनको अटेम्प्ट कर पाओगे। छः नंबर में आएगा ये बुक से ये वाला पोर्शन पहरों वाला।
उसके बाद में अधोलिखितम बीसवां क्वेश्चन है, नाट्यसम प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषा में लिखित। इनके जो है आपको ये एक नाटक लिखा हुआ है यहाँ पे, इसके भी प्रश्नों के उत्तर देने हैं, तीन नंबर में ये आएगा। और इसके भी अगर आपको वो डिफिकल्ट लग रहा है इसमें भी आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इक्कीसवां क्वेश्चन, अधोलिखितम अपठित गद्यांश प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषा में लिखित। इसमें भी आपको जो है अधोलिखितम अपठित गद्यांश, ये आपकी बुक में से नहीं है, ये आपकी बुक से बाहर से है कहीं से, तो इसको आपको पढ़ना है, संस्कृत में से समझना है, उसके बाद में इन क्वेश्चनों के आंसर आपको देने हैं। वैसे आसान है, जैसे हमने पिछले वाले में देखे थे, जैसे मानव जीवनस्य आधारशिला किम आसीत, मानव जीवनस्य प्रभात वेला आधारशिला वह वर्तते। तो ऐसे जो हमको लिखना है, बस अपने पास से कुछ दिमाग नहीं लगाना, सारे उत्तर हमको यहीं पे मिल जाएंगे। As it is sentence match करो और वैसा ही लिखते हैं। जैसे छात्र कुत्र गच्छति, छात्र विद्यालयम गच्छति, खत्म। ये पूरा नहीं लिखना, आपको देखना है कहाँ से स्टार्ट हो रहा है कहाँ पर खत्म हो रहा है। अब बीच में ही क्वेश्चन मिलेगा आपको, उसके बीच का जो भी पूरा है वो टेप देना है। अस्य गद्यांशस्य शीर्षकम लिखित, तो इस गद्यांश का शीर्षक लिखना है। इसके लिए आपको शीर्षक के लिए थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा, एंड ऐसा नहीं है कि आप कुछ भी लिख दोगे, सर शीर्षक के लिए आपको सोचना पड़ेगा, ठीक है। बाकी यहाँ पे पंचम लक्षणम लिखित, इसका जो है पांचवा लक्षण लिखना है। दो क्वेश्चन आपको पहरे में मिलेंगे, दो आपके जो है लॉजिक होंगे या फिर जो है कंसेप्चुअल टाइप के क्वेश्चन रहेंगे इसमें। उसके बाद में जो है बाईसवां क्वेश्चन होगा, जिसमें आपको आवेदन पत्र लिखना है, वो भी संस्कृत भाषा में। चार नंबर का रहेगा ये आपका, ऑप्शन में मिलेगा, जो आसान लगे वो कर लेना। इसमें पहला है स्वप्रधानाचार्यस्य कृते अवकाशमार्थम एवं आवेदनम पत्रम संस्कृत भाषा में लिखे। इसमें आपको जो है छुट्टी लेने के लिए पत्र लिखना है ये। और इस वाले में स्वमित्रम प्रति एकम शुभकामना पत्रम, अपने मित्र को जो है एक शुभकामना पत्र लिखना है, संस्कृत भाषा में लिखने दोनों। तो वैसे हिंदी में तुमको आते होंगे, उसको संस्कृत में बनाना सीख लेना, याद करके जाना अच्छे से। आगे बढ़ते हैं, लास्ट क्वेश्चन है तेईसवां क्वेश्चन, जो कि चार नंबर का होगा। इसमें आपको संस्कृत भाषायाम निबंधम लिखत, संस्कृत भाषा में एक निबंध लिखना है। इसमें आपको टाइटल्स ये दिए गए हैं, छात्र जीवन, सत्सदगति है, संस्कृत भाषायाम महत्व, अस्माकं विद्यालय। खासतौर पे ध्यान रखना इसमें छात्र जीवन वाला और अस्माकं विद्यालय वाला अच्छे से करके जाना, और ये वाले ज़्यादातर पूछे जाते हैं, ज़्यादातर एग्जाम्स में मैंने देखा हुआ है। बाकी जो है ना, आप ये सबसे बेस्ट रहेगा, आप ओल्ड क्वेश्चन पेपर कर लेना पुराने ईयर्स के, उनमें से आपको काफ़ी सारे क्वेश्चन रिपीट देखने को मिलेंगे, आपकी प्रैक्टिस अच्छे से हो जाएगी। अगर आपको प्रैक्टिस करनी है पुराने पेपर कर लेना संस्कृत के, और साथ में जो है मॉडल पेपर जो है ये वाला कर लेना। वेबसाइट पे आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी C C L chapter dot com पर। और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि ऐसे ही काम की वीडियोज इस चैनल पर आपको मिलती रहेंगी आपकी प्रिपरेशन के रिगार्डिंग। चलो मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।